Hello guys, this is Ankur Kaushik and you are welcome on our channel UPSC Accessible. आज का हमारा टॉपिक है, देखिए आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर 8 है, चैप्टर का नाम है composition and structure of the atmosphere. ठीक है, तो बेसिकली क्लाइमेट स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, क्लाइमेट पहला सेक्शन जो था लैंड फॉर्म से रिलेटेड वो खत्म हो गया। नेक्स्ट चैप्टर सेकंड जो यूनिट है क्लाइमेट की वो स्टार्ट हो रही है। ठीक है, इसमें सबसे पहले जो टॉपिक हमारा क्या है, Composition of the Atmosphere. तो Composition of the Atmosphere अगर हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले तो हमें Atmosphere के बारे में पता होना चाहिए ना कि Atmosphere किसे कहते हैं। Atmosphere is a mixture of different gases and it envelopes the earth whole around. क्या अर्थ के चारों तरफ एक इन्वेलप है अलग-अलग तरीके की गैसेस का, है ना, उसको हम Atmosphere कहते हैं। इतना याद रहेगा। ये, ये Atmosphere की डेफिनेशन है, NCERT में लिखी हुई है, ये ध्यान में रहना चाहिए। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा है, क्या बोल रहा है, it contains life giving gases. Atmosphere के अंदर लाइफ गिविंग गैसेस होती है। अब आप कहेंगे लाइफ गिविंग गैसेस मतलब ऑक्सीजन, हाँ, लेकिन like oxygen for humans and animals, humans और एनिमल्स के लाइफ गिविंग गैस है ऑक्सीजन, लेकिन and carbon dioxide for plants, plants के लिए life giving gas is carbon dioxide. तो अगर कोई, अगर ऑप्शन आता है, कभी क्वेश्चन आता है कि is carbon dioxide a life giving gas, yes it is a life giving gas. Carbon dioxide is a life giving gas for plants. For, uh, humans and animals life giving gas is oxygen. Humans और एनिमल्स के लिए लाइफ गिविंग गैस ऑक्सीजन होती है, लेकिन प्लांट्स के लिए life giving gas carbon dioxide होती है। तो कभी अगर ऑप्शन में कार्बन डाइऑक्साइड भी है तो ध्यान रखिएगा इस चीज को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं Atmosphere की बात हो रही है तो एयर की बात तो होगी ही कि एयर क्या होती है, ये भी बात आएगी। ठीक है, is a colourless and odourless. Air जो होती है कलरलेस होती है और ओडरलेस होती है। एयर का ना कोई कलर होता है, ना इसमें कोई, अ, महक होती है, कोई स्मेल नहीं होती। ठीक है, ये बात हम सबको पता है। And can be felt only when it blows and wind. And air की एक और खास बात है कि नॉर्मली अभी मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, एयर मुझे फेल्ट नहीं होगी, मैं एयर को फील नहीं कर सकता। लेकिन अगर मैं पंखा चालू कर दूँ तो हवा घूमनी स्टार्ट हो जाएगी, it will start blowing, तब मैं एयर को फील कर पाऊंगा। तो एयर को हम सिर्फ तभी फील कर सकते हैं जब वो ब्लो करती है, ना हम उसे देख सकते ना हम सूंघ सकते, समझ रहे हैं? अगर एयर के अंदर कोई आपको कुछ ऑर्डर आ रही है, कोई स्मेल आ रही है, तो एयर की नहीं, वो किसी और चीज़ की है जो एयर के थ्रू आप तक पहुंच रही है। ठीक है, तो एयर जो है ऑडरलेस है, कलरलेस है, और सिर्फ तभी we can, we can feel, we can feel air only when it blows. ठीक है, जब एयर ब्लो करेगी हम उसको तभी फील कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, Air is an integral part of earth mass. Air जो है वो अर्थ के मास का इंटीग्रल पार्ट होता है, ठीक है। एयर के बिना अर्थ का मास हो ही नहीं सकता। अगर कोई बोले कि Atmosphere, अर्थ जो है वो Atmosphere और अर्थ दो अलग अलग चीज़ें नहीं, अर्थ से रिलेटेड है Atmosphere. ये हमने ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स में पढ़ा था स्टार्टिंग में कि जो सबसे लाइटेस्ट एलिमेंट थे गैसेस, उन्होंने हमारा Atmosphere बनाया, और जो हैवी हैवी एलिमेंट्स थे वो उन्होंने हमारा अर्थ बनाया। जो सबसे ज़्यादा हैवीएस्ट थे वो कोर में चले गए, उससे हल्के फिर मेंटल में आ गए, फिर क्रस्ट में, फिर जो सबसे हल्की थी गैसेस वो बाहर आ गई और वो Atmosphere बढ़ा। डिगैसिंग ऑफ अर्थ हमने पढ़ा था, है ना। तो अर्थ, Atmosphere भी अर्थ का इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है। And 99% of the total mass of atmosphere is confined to height of 32 kilometres. ये बात भी ध्यान रखना कि 30 किलोमीटर्स, 32 किलोमीटर्स जो है कहाँ से, अर्थ के सरफेस से 32 किलोमीटर तक 99% Atmosphere जो होता है वो वहीं तक होता है। उसके बाद जो है फिर 1% ही है सारा। डेंसिटी गैसेस की इतनी कम हो जाती है उसके बाद। अर्थ के सरफेस पे सबसे ज़्यादा डेंसिटी होती है, अ, गैसेस की, उसके बाद गैसेस की जो डेंसिटी वो धीरे धीरे कम होती जाती है। इस तरीके से कि 32 किलोमीटर तक 99% जो है वो डेंसिटी, 99% जो Atmosphere वो 32 किलोमीटर तक ही रहता है, उसके आगे बाकी 1% रहता है, ठीक है, from the earth surface, earth के सरफेस से, ठीक है। तो ये बेसिक दो चीज़ आपको समझ आ गई। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए हमने पढ़ लिया Atmosphere की डेफिनेशन पढ़ ली, एयर के बारे में पढ़ लिया क्या होता है, ठीक है, मोटी मोटी चीज़ें पढ़ ली हैं। अब आ जाते हैं हम Composition पे, जो कि हमारा आज का टॉपिक है, Composition of Atmosphere. तो क्या कह रहा है, air is composed of, sorry the atmosphere is composed of तीन चीजें हैं, gases, water vapour, dust particles. MCQ का आंसर दे दिया इसने आपको NCERT ने कि अगर कहीं क्वेश्चन आता है कि Atmosphere is composed of, चार लिखे होंगे, इनमें से कौन कौन से हैं, गैसेस, वाटर, डस्ट पार्टिकल्स, एक और चीज कुछ होगी सनलाइट या कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन चीज याद रखनी है आपको, gases, water vapour and dust particles. बच्चे NCERT पढ़ते नहीं है, फिर बोलते हैं क्वेश्चन कहाँ से आया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है प्रोपोर्शन। एक खास बात है इसके बारे में, Atmosphere के बारे में, कि गैसेस तो हैं, वाटर वेपर भी है, डस्ट पार्टिकल्स भी है, लेकिन proportion of gases changes in higher layers of the atmosphere. कि गैसेस का प्रोपोर्शन जो है, जैसे जैसे हम ऊँचे लेयर्स, ये तो हमें पता है कि Atmosphere लेयर्स में पाया जाता है, Atmosphere जो है वो डिफरेंट लेयर्स में है, ठीक है। उन लेयर्स के बारे में हम अगले टॉपिक में पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ Atmosphere के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन उन लेयर में Composition इस तरीके से है, जो प्रोपोर्शन है गैसेस का इस तरीके से है कि The oxygen will be almost in negligible quantity at the height of 120 kilometre. मतलब 120 किलोमीटर के बाद ऑक्सीजन नहीं है, है भी तो नाम नामात्र के बराबर। ये ये बोल रहा है कि गैसेस का प्रोपोर्शन इस तरीके से है कि ऑक्सीजन 120 किलोमीटर तक ही मिलती है। मतलब अगर क्वेश्चन आता है कि ऑक्सीजन कहाँ तक मिलती है तो आंसर होगा 120 किलोमीटर। उसके बाद ऑक्सीजन नेग्लिजिबल है, मतलब नामात्र है, समझिए है ही नहीं Atmosphere में, ठीक है। जितनी भी ऑक्सीजन है Atmosphere में उससे नीचे नीचे लेयर्स में। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, उसी तरीके से सिमिलरली कार्बन डाइऑक्साइड भी है और वाटर वेपर भी है, are found only up to 90 kilometre. Carbon dioxide और जो वाटर वेपर है वो सिर्फ 90 किलोमीटर तक मिलते हैं from the surface of the earth. Earth के सरफेस से 90 किलोमीटर के नीचे नीचे तक मिलेंगे। क्या? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर। रिमेंबर, याद करने वाले फैक्ट्स हैं, याद रखने हैं फैक्ट्स। ऑक्सीजन कहाँ तक मिलेगी? 120 तक। कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर 90 तक, बस इतनी सी बात है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, तीन चीजें आई हैं, गैसेस, वाटर वेपर और डस्ट पार्टिकल्स। ये तीनों मिलकर के Atmosphere बनाते हैं। अगली जो हमारी क्लासेस होंगी वो इन्हीं बारे में होंगी। पहली क्लास गैसेस के बारे में, गैसेस का क्या Composition है, क्या रोल है, क्या Composition है Atmosphere में, वाटर वेपर के बारे में और डस्ट पार्टिकल्स के बारे में। इन तीनों को हम अलग अलग टॉपिक्स में पढ़ेंगे, NCERT में दिए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद फिर हम आएंगे स्ट्रक्चर पे Atmosphere पे, ठीक है। उससे पहले हमें ये तीनों चीजें अलग अलग पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। ये नेक्स्ट क्लास में कराएंगे हम। <coughs> ये क्लास यहीं खत्म होती है। इंट्रोडक्शन आपका हो गया, तो आपको अभी वापस वीडियो देखनी है, कुछ समझ नहीं आया तो बता देना, कमेंट कर दीजिएगा, मैं दोबारा से समझा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बाकी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को। Thank you.